हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Google account delete kaise kare. तो आज मैं इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ कि गूगल अकाउंट को permanent डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करता हूँ। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी प्रकार के रोज़ नए नए वीडियो लेकर आते रहता हूँ। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। तो सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो चलिए मैं गूगल एप्लीकेशन को ओपन कर ले रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए गूगल एप्लीकेशन है, तो मैं इसको ओपन कर ले रहा हूँ। तो ये देखिए इस प्रकार से मैं गूगल एप्लीकेशन को ओपन कर लिया। तो गूगल एप्लीकेशन करने के बाद ऊपर देखिए प्रोफाइल का ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो देखिए इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पे देखिए नीचे का थ्री यानी तीर का निशान दिख रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो इसमें से देखिए आपके मोबाइल से जितने भी अकाउंट बने होंगे वो सारे अकाउंट यहाँ पे आ जाएंगे। तो आप जिसका भी जिसको भी डिलीट करना चाहते हैं डिलीट करना चाहते हैं उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं इसी को डिलीट करना चाहता हूँ, तो मैं सेलेक्ट नहीं करना चाहता, इसी को मैं डिलीट कर रहा हूँ। तो डिलीट करने के लिए आपको यहाँ ऊपर में यहाँ पर देखिए मैनेज योर गूगल अकाउंट लिखा हुआ है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो देखिए थोड़ा वेट करना है। तो देखिए इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा आपके सामने। तो उसके बाद यहाँ देखिए साइड में लिखा हुआ है डाटा एंड प्राइवेसी, तो आपको डाटा एंड प्राइवेसी पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपको इस प्रकार से नीचे आ जाना है। तो देखिए मैं नीचे चला जा रहा हूँ, इस प्रकार से नीचे आ जाना है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ऊपर में लिखा हुआ है डाउनलोड और डिलीट योर डाटा। तो देखिए ऊपर में इसमें से है डाउनलोड योर डाटा। अगर इस पर आप आपके जीमेल में यानी आपके जो भी इस अकाउंट में कोई भी चीज़ हो आप उसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो इससे आप डाउनलोड कर सकते हैं। और नहीं तो अगर डिलीट करना चाहते हैं तो नीचे देखिए लिखा हुआ है डिलीट ए गूगल सर्विस, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो देखिए थोड़ा वेट करना है, देखिए खुल रहा है, थोड़ा टाइम लग रहा है खुलने में। देखिए इस प्रकार से खुलकर आ गया। तो अगर इस प्रकार से आपको मोबाइल फ़ोन में खुलकर आ रहा है तो कंटिन्यू पे क्लिक करना है, और नहीं तो पासवर्ड मांग रहा है तो आपको पासवर्ड पे पासवर्ड को डाल देना है। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल कंटिन्यू कर देता हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपका स्क्रीन लॉक जो भी है वो मांगेगा, तो मेरा फिंगर है तो मैं फिंगर को यहाँ पे डाल लिया। डालने के बाद देखिए इस प्रकार से चल रहा है। तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार से इंटरफेस आ गया। तो आने के बाद यहाँ पे देखिए डिलीट का ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको यहाँ पे देखिए जीमेल में दे रहा है, तो यहाँ पे मतलब जीमेल से यूट्यूब से भी किससे आप डिलीट करना चाहते हैं, तो जीमेल से, तो जीमेल वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है इस प्रकार से डिलीट वाले ऑप्शन पे। उसके बाद यहाँ पे आपको ईमेल आईडी को डाल देना है। डालने के बाद सॉरी बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यूट्यूब वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो इस प्रकार से देखिए इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन आपके सामने दिख रहा है। तो यहाँ पे देखिए I want to hide my channel, तो अगर आप इसे केवल कुछ दिनों के लिए हाइड करना चाहते हैं तो ऊपर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, और नहीं तो अगर आप इसे डिलीट करना चाहते हैं permanent, तो आपको नीचे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, जो दूसरे नंबर पे है permanent डिलीट माई कंटेंट, तो आपको इस पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए दो टिक लगाने के लिए आएगा, तो दो, दोनों पे आपको इस प्रकार से टिक लगा देना है। जैसे ही लगाइएगा तो उसके बाद यहाँ पे देखिए डिलीट माई कंटेंट लिखा हुआ है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपका ये गूगल अकाउंट आपका डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ईमेल आईडी मांग रहा है, ईमेल आईडी जो भी है आप इसे डालकर और इसे डिलीट कर लीजिए। देखिए ईमेल आईडी ऊपर में लिखा हुआ है, यही वाला ईमेल आईडी यहाँ से फिर से फिलअप कर दीजिएगा। फिलअप करने के बाद आप डिलीट कर सकते हैं। तो मुझे नहीं डिलीट करना है इसलिए मैं बैक आ जाता हूँ। तो इस प्रकार से आप गूगल अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं।
तो video कैसा लगा? अगर video अच्छा लगा तो हमारे video को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।